लियोन बोलता है कि सच में तुम एक मेज ही हो ना? तो मिकेल बोलता है कि हाँ मैं एक हंड्रेड परसेंट मेज ही हूँ, लेकिन अभी ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि मैंने इसको प्रूव कर दिया कि मेरे पास वो और माना मेथड ट्रेनिंग है। लियोन अपने हाथों को देखता है और बोलता है कि आह, तुमने जो दिखाया उस तरह डैम it too much, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। और माइकल से बोलते हैं कि क्या तुम मुझे वो टीच नहीं कर सकते जो भी तुमने कहा है मैं उसे एक्सेप्ट करूँगा, तो प्लीज़। माइकल बोलता है कि हाँ I guess, मुझे लगता है कि मैं ये करूँगा। तो लियोन हंसने लगता है, बोलता है कि हाँ हाँ मुझे पता था कि तुम इसे आसानी से मुझे नहीं सिखाओगे। तभी मिकेल बोल देता है कि हाँ मैं तुम्हें ये सिखाऊंगा। लियोन हैरान हो जाता है और बोलता है क्या तुमने अभी भी क्या कहा? तो मिकेल बोलता है कि मैंने कहा कि मैं तुम्हें ये सिखाऊंगा। मिकेल पीछे पलट जाता है और बोलता है कि ये ऑब्वियसली है कि मैं तुम्हें यहाँ पर तो नहीं सिखाऊंगा, तुम्हें खुद वारफिलिस आना होगा, तब मैं वहाँ पर तुम्हें ये सब सिखाऊंगा। मिकेल हैरान होते हुए बोलता है क्या इतनी आसानी से, वेट तुम कहाँ जा रहे हो? मिकेल बोलता है कि जिस काम से मैं यहाँ पर आया था वो तो मेरा काम हो गया है, इसलिए मैं वापस जा रहा हूँ। लियोन बोलते कि हे हे अगर मैं तुम्हारे फैमिली के पास आता हूँ तो क्या सच में तुम मुझे सिखाओगे? तुमने प्रॉमिस किया है, अगर तुम अपने प्रॉमिस को तोड़ते हो तो सच में तुम एक कमीने हो। मिकेल बोलता है कि चिंता मत करो, मैं तुम्हें ये ज़रूर सिखाऊंगा, और वहाँ से जाने लगता है। और वो जाने ही लगता है तभी उसको पीछे से आवाज़ आती है कि हे मिकेल। तो मिकेल पीछे पलटता है और बोलता है कि हे ड्यूक तुम, मैं तुम्हारा ही पास आ रहा था, जाने से पहले मैं तुमको ग्रीटिंग देना चाहता था, लेकिन मैंने ये एक्सेप्ट नहीं किया था कि आप खुद ही यहाँ पर आएंगे। तो वो ड्यूक बोलता है ओ तो तुम पहले ही जा रहे हो, तो ये ठीक है, जो तुम यहाँ करने के लिए आए थे तो तुमने वो सब चीज़ किया। मिकेल अपने मन में सोचता है तो वो सब कुछ देख रहा था, ये सिली ओल्ड मैन। मिकेल बोलता है कि ड्यूक से तो क्या आपने सब कुछ देखा, और वैसे भी आपके जैसे एक पर्सन के लिए ये इतना हार्ड भी नहीं है। ड्यूक बोलता है कि I swear everything and everything, मैंने सब कुछ देखा, सब कुछ। अच्छा था कि मैंने पहले ही अंदर में कुछ पहन के रखा था। एनीवेज ड्यूक आगे बोलता है कि मैं सबसे पहले तुमसे और वारफिलिस से अपोलोजाइज मांगूंगा, और जहाँ तक कॉम्पनसेशन की बात आई तो मैं ये तुम पर छोड़ता हूँ। मिकेल अपने मन में सोचता है कि ये सरप्राइजिंग है, वो नहीं जानता है कि मैं उससे क्या मांगूंगा, लेकिन फिर भी उसने ऐसा कहा। मिकेल बोलता है कि तुमने बहुत बड़ा डिसीजन लिया है। तो वो ड्यूक बोलता है कि ये सेंस बनाता है। मिकेल बोलता है कि वो बहुत शांत है, एम्पायर के पांचवी फैमिली के लॉर्ड के रूप में इस पर ये फिट भी बैठता है। फिर मिकेल भी उस ड्यूक से माफ़ी मांगते हुए बोलता है कि आई अपोलोजाइज कि मैं यहाँ पर खुद से चला आ गया, लेकिन मैं होप करता हूँ कि लिंडेन और बार्सिलो फैमिली की सगाई अच्छे जाए। सॉरी सगाई नहीं, यहाँ पर अब शादी की बात हो रही है। तो ड्यूक बोलता है कि हाँ मैरिज। ड्यूक बोलता है कि जितना मैंने सोचा तुम उससे ज़्यादा काले दिल वाले हो, तुम्हें पहले से ही पता होगा कि ये मैरिज पूरी तरह से ख़त्म हो गई है। मिकेल बोलता है क्या सच में, तब तो ये बहुत बुरा है। ड्यूक बोलता है कि मुझे लगता है कि वैसा ही है जो तुम चाहते थे। मिकेल बोलता है कि हाँ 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 तुम क्या बोल रहे हो, और अपने मन में सोचता है कि मैंने तो बस लियोन को एक दूसरा चांस दिया। जैसा लियोन की पर्सनैलिटी है वो ज़रूर यह सोच रहा होगा कि ये एंगेजमेंट इसलिए टूट गई क्योंकि वो वीक था और वो उस लायक नहीं था। डिक बोलता है कि लेकिन उसने तुम्हें देखा और रूमर्स के बारे में सोचा और इसलिए उसने एंगेजमेंट को तोड़ दिया।
ड्यूक आगे बोलते हैं मिकेल से, मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ, तुम मुझे बताओ कि क्या हम दोबारा वारफ्लेस फैमिली के भरोसे को वापस पा सकते हैं? लियोन अपने मन में सोचता है कि तुम्हारे सिर के पीछे जरूर टिंग टिंग बजी होगी। लियोन बोलता है कि ऑफकोर्स जब तक तुम्हारे फैमिली अपने खुले गेट से अपना सिंसियरिटी दिखाती है। वो हंसने लगता है। ड्यूक बोलता है कि हाँ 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 सिंसियरिटी। मिकेल बोलता है कि ड्यूक, ड्यूक बोलता है कि हाँ, अगर एलिन के लिए कोई हेल्पफुल टीचर होता तो आप क्या करेंगे? ड्यूक थोड़ा हैरान हो जाता है मिकेल की बात सुन के और मिकेल से बोलता है कि क्या तुम उसको मुझसे इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हो? मिकेल बोलता है कि तुमने तो अभी कहा कि लिंडन फैमिली फिर से वारफ्लेस फैमिली का विश्वास को वापस पाना चाहती है।
हो।
ड्यूक बोलता है कि एक टीचर, हम्म, ऐसा फील हो रहा है कि तुम कह रहे हो कि हमारे फैमिली के स्वॉर्डमैनशिप उस पर फिट नहीं बैठती। मिकेल बोलता है कि नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, हालांकि इसके लिए ये बेस्ट होगा। फिर अपने मन में सोचता है कि ड्यूक, मैं श्योर हूँ कि तुम सोच रहे होगा कि अपने मन में क्या मैं तुम्हारे साथ कोई ट्रिक खेल रहा हूँ। ड्यूक बोलता है कि सच में तुम एक काले दिल वाले हो। मिकेल बोलता है कि डार्कनेस ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग है। सीन कट होता है, देखते हैं मिकेल के फादर को, वो उसके सर पे हाथ रखते हुए बोलता है कि मैंने न्यूज़ को सुना मेरे बेटे, मुझे तो पहले ही अपने बेटे के ऊपर विश्वास था और उस कमीने का प्लान के बारे में कौन ही पता लगा सकता था। मिकेल बोलता है कि फादर तुम हार्टलेस जैसा बोल रहे हो, तो उसका फादर बोलता है कि हार्टलेस तुम क्या बोल रहे हो, कोई फादर अपने बेटे के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकता।
क्या
मिकेल बोलता है कि लेकिन तुम्हारी जो वो आंख है वो स्माइल नहीं कर रही है। तो उसके फादर बोलते हैं कि सच में तुम्हारी जो वर्ड है वो बहुत हार्ड है। मिकेल बोलता है कि मैं वारफ्लिस फैमिली का जो हूँ। फिर वो एक चेयर पर जाकर बैठ जाता है और बोलता है कि ड्यूक लैंडन ने एक मैसेज भेजा है। तो वो बोलता है मिकेल तो उसमें क्या है? तो उसका फादर बताता है कि वो पर्सनली आके मुझसे बात करना चाहता है, मिलना चाहता है। वेल, मुझे लगता है कि वो चाहता है कि हम पब्लिक को ना बताएं इस सब के बारे में। वो कमीना सच में चला के उसकी फैमिली पहले से इज्जत के लिए जानी जाती है। फिर मिकेल से बोलते हैं कि तुम्हारा thanks, हमें बहुत कुछ करना है और वैसे भी मुझे लिंडन फैमिली पसंद भी नहीं थी। तो क्या ड्यूक ने कुछ कहा भी था? तो मिकेल बताता है कि ज़्यादा कुछ नहीं, बस उसने कहा कि वो वार्सलो फैमिली का भरोसे को कैसे वापस पा सकती है दोबारा। उसके फादर बोलते हैं तो तुमने क्या कहा? तो मिकेल बोलता है कि ऑफकोर्स मैंने उसे कहा कि जब तक तुम सिंसियरिटी रहोगे। उसका फादर बोलता है कि बहुत अच्छा ठीक है, उसके प्रति तुम्हारा कैसा भी फीलिंग हो लेकिन अपने इमोशन के ऊपर काबू रख के तुमने बहुत एक, एक स्मार्ट चाल चला। मिकेल बोलता है कि जबकि ये सब सही चल गया है तो मुझे आपसे कुछ पूछना है। उसके फादर बोलते हैं कि हाँ बोलो। तो मिकेल बोलते हैं कि जब आपने ये मुझ पर छोड़ दिया है तो ये सब आप मुझ पर छोड़ दे, जो कि मैंने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया है तो मैं इसे ख़त्म करने वाला भी बनना चाहता हूँ। उसके फादर बोलते हैं कि तुम्हारे कंधे बड़े हो रहे, हालांकि तुमने बॉल को सेट किया है, जबकि ये फैमिली के बीच का प्रॉब्लम है तो ये सब कुछ दांव पर लगा है। मिकेल बोलता है कि हाँ यह सच है, हालांकि मैं साफ बोलूँ तो आपके अलावा और कोई इसे नोटिस भी नहीं करता। मैं थोड़ा ग्रेडी हो रहा हूँ लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं अपने बिजनेस को अपने हाथों से ख़त्म करूँ। मिकेल के फादर बोलते हैं कि ड्यूक एल्डिन वो सिली ओल्ड मैन, उसका सिंबल क्राफ्टेड से जाना जाता है लेकिन है वो बहुत चालाक। इसे ख़त्म करने का मतलब होगा कि तुम उस आदमी का सामना करने जा रहे हो। मिकेल बोलता है कि हाँ मैं जानता हूँ। उसके फादर बोलते हैं कि ठीक है, ये कुछ ऐसा है जो एंड में तुम इसे कभी ना कभी फेस जरूर करते। उसके फादर बोलते हैं कि ठीक है मैं तुम पर ये छोड़ता हूँ। तो वो बोलता है कि मैं आपको निराश नहीं करूँगा। फिर मिकेल वहाँ से जाने लगता है। तभी उसके फादर बोलते हैं कि मिकेल, तो वो पीछे पलट के देखता है तो उसके फादर बोलते हैं कि आज तुमने बहुत अच्छा काम किया मिकेल। तो मिकेल बोलता है कि फादर फिर उसके सामने झुक जाता है, उसके फादर भी उसको देखते हैं। फिर मिकल वहाँ से चला जाता है। उसका फादर बोलता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ जो वो पूरी तरह से चेंज हो गया। फिर वो अपने वाइफ और उस छोटे मिकल के बारे में सोचने लगते हैं और बोलते हैं कि वो इमेच्योर बास्टर्ड, शायद ये एक टाइम स्किप हो गया है। वेल, तो क्या मुझे ड्यूक से बातचीत करने की तैयारी करना चाहिए? मैंने इसको अपने बेटे के ऊपर छोड़ दिया है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि मैं बैठ के आराम करता रहूँ। तो मुझे क्या करना चाहिए कि जो दूसरे लोग सोचे कि मैंने उस ओल्ड मैन को अंदर से हिला दिया है। सीन कट होता है मिकल की ओर। मिकल सोचता है कि द स्ट्रॉन्गेस्ट मैच फैमिली एक बार में कैसे ख़त्म हो गई। यहाँ तक कि जो हमारी फैमिली थी, जो इम्पीरियल फैमिली से भी टक्कर ले सकती थी, लेकिन फिर भी वो ख़त्म हो गई। और इसका कारण है इनर कॉन्फ्लिक्ट। हमारे फैमिली के अंदर ही फाइट स्टार्ट हो गई और हेड के पोजीशन के लिए लोग लड़ने लग गए। तो अगला हेड के पोजीशन पे कौन बैठेगा? जब एल्डर्स की फाइट चल रही थी तो उन्होंने मेरा यूज़ भी किया ताकि मैं उसमें कंट्रीब्यूट दे सकूं, और तब भी हमारी फैमिली इससे ख़त्म हो गई। मिकेल बोलता है कि बटलर, बटलर बोलता है कि यस यंग मास्टर बोलिए। तो मिकेल बोलता है कि विस्काउंट नॉटरेस वो मुझसे मिलने के लिए आया था ब्रेकअप से तीन दिन पहले, है ना? बटलर बोलता है कि हाँ एकदम एक्यूरेट, हाँ ये सच है और ये अजीब भी नहीं है, वो आपसे मिलने के लिए आया था क्योंकि आप अगले सक्सेसर जो है। तो मिकल बोलता है कि हाँ ये अजीब नहीं है।
है।
विस्काउंट नॉट्रेस एक सेवन्थ सर्कल मैजिशियन, एक फैमिली के अंदर इंपॉर्टेंट पार्ट भी, यहाँ तक कि मिकल के फादर को भी उसने हेल्प की थी बहुत बार, लेकिन वो एक क्रिटिकल फिलो है, वो पावर के लिए भूखा है, वो सिर्फ फैमिली का एक स्पेशल बन के नहीं रहना चाहता है, वो फैमिली का एक सेंटर बनना चाहता है। बटलर बोलता है तो आप कह रहे हैं कि उसने मार्कस के लिए कुछ प्लान किया है। मिकल बोलता है कि नहीं वैसी बात नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मैं उसको अकेला छोड़ सकता हूँ। बटलर बोलता है कि जबकि आपने यह बात पूछा है तो मुझे आपकी चिंता रहती है। तो मिकल बोलता है क्या मेरी? बटलर बोलता है कि हाँ आप वही थे यंग मास्टर जो कि विस्काउंट के ऊपर बिलीव करते थे। मिकेल बोलता है कि बटलर शायद मैंने तुम्हें बताया नहीं है, ये वही था जिसने मुझे थ्री सर्कल के बारे में बनाना और सिखाया था। बटलर हैरान हो जाता है और चिल्लाते हुए बोलता है कि वो फकर बास्टर्ड। मिकेल बोलता है कि अरे बटलर गंदी बातें नहीं, पास्ट में आने से पहले ये थर्ड सर्कल बनाने वाला और कोई नहीं, ये विस्काउंट नोट्रेस ही था।
मेरे
उस टाइम मैं बहुत खुश था कि मेरा सर्कल काम कर रहा है, लेकिन जब मैं इसके बारे में सोचता हूँ तो मैं बहुत एम्बेरस होता हूँ अब। और वैसे फैमिली के अंदर जो प्रॉब्लम करता है उसके वीट को काटना मेरे लिए अच्छा होगा। शायद इसलिए फादर ने विस्काउंट को घर से इसलिए नहीं निकाला क्योंकि उसने हार्ड टाइम में फादर की बहुत हेल्प की थी। मेरे फादर को पता होते हुए भी उसको फैमिली के अंदर से नहीं निकाला और वहीं से फैमिली बर्बाद होना स्टार्ट हो गई।
लेकिन
मेरा कोई इंटेंशन नहीं है कि मैं उसको ऐसे ही छोड़ दूँ। बटलर क्या तुम मेरे रूम के अंदर विस्काउंट को बुला सकते हो? बटलर बोलता है क्या इतनी अचानक से, और वो एक ऐसा पर्सन नहीं है जो कि किसी को बुलाने पर वो आ जाए। मिकेल बोलता है कि चिंता मत करो, वो अभी सोच रहा होगा कि मैं उसको कब बुलाऊंगा, तुम बस जाके ये बोलो कि मिकेल तुमसे मिलना चाहता है। वो बोलता है ठीक है। अगले सीन में गेट खुलते हैं और वहाँ से विस्काउंट आता है और बोलता है कि यंग मास्टर मैंने सुना है कि आपने मुझे बुलाया है। तो मिकेल बोलता है कि हाँ, अंदर आओ, जरूर बटलर से सुना होगा ये।
तुमने
तो विस्काउंट बोलता है कि हाँ मैंने बटलर से सुना है इसलिए मैं भागते हुए जल्दी से आया। तो क्या आपने डिसाइड कर लिया है कि मैं आपका टीचर बन सकता हूँ? तो मिकेल बोलता है कि ओ उसके बारे में वो मेरे पास एक प्रपोजल है। तो विस्काउंट बोलता है क्या एक प्रपोजल? उसकी तरफ अपना मिकेल फिंगर पॉइंट करता है और बोलता है कि तुम और मैं चलो बिना सर्कल का फाइट करते हैं। मिकेल सोचता है कि ट्रम्पल वारफ्लिस मुझे अच्छे से याद है फैमिली कैसे बर्बाद हुई थी। उस टाइम विस्काउंट नॉर्किस जिसके पास पावर थी उसने फैमिली के अंदर डिस्ट्रक्शन ला दिया। आधी फैमिली जो मुश्किल से ही सर्वाइव कर रही थी और मुश्किल से सांस ले रही थी उस सिचुएशन में तब डीमन गॉड के डिसाइपल अपीयर हुए। और मेरे फादर उस टाइम उनकी कंडीशन भी ठीक नहीं थी, जो कि फैमिली के सबसे पावरफुल मैजिशियन थे और जो फैमिली के अंदर अति हाई लेवल के मैजिशियन थे वो ऑलरेडी ही फैमिली छोड़ के चले गए थे। हमारे पास उनसे बचने का कोई रास्ता नहीं था। तभी विस्काउंट आगे बढ़ा और वही हमारा आखिरी होप था, the only eight circle magician जो हमारी फैमिली के अंदर वही बचा था। जब हर कोई अपने सांसें को रोक के उसको देख रहे थे, मैंने भी उसको एक होप से देखा विस्काउंट को कि वह किस टाइप की मैजिक दिखाएगा और डीमन गॉड को डिसाइपल को मार देगा। और मेरा होप का आंसर था। देखते विस्काउंट अपने छड़ी को नीचे गिरा देता है और बोलता है कि मैं सरेंडर करता हूँ झुकते हुए। मिकेल बोलता है कि उसने मेरे होप को एक मजाक बना दिया था और फैमिली पूरी तरह से टूट गई, तो इसलिए मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं बिना सर्कल के साथ उसके साथ लड़ूंगा। मैं किसी चीज़ के बारे में तो नहीं जानता, लेकिन मैं उस सन ऑफ विच को नहीं छोड़ूंगा।
प्रेजेंट टाइम का सीन, विस्काउंट बोलता है कि हूँ, तो मिकेल बोलता है कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी विस्काउंट से मैजिक सीखने के लिए, लेकिन ऐसा करने के लिए उसके पास वरीत होना चाहिए। मार्किस बोलता है कि तुम क्या बोल रहे हो। मिकेल बोलता है कि जब तक तुम इसे खुद फील नहीं करते तुम इसे नहीं जान पाओगे, इसलिए मैं श्योर नहीं हूँ कि विस्काउंट तुम्हारे पास मुझे टीच करने के लिए स्किल है कि नहीं। विस्काउंट बोलता है कि मैंने उस दिन तुमको थ्री सर्कल बनाने सिखाया था, क्या वो काफ़ी नहीं था? मिकेल बोलता है कि ऑफकोर्स वो काफ़ी नहीं था। वो अपने दांत घिसने लगता है और बोलता है कि मैंने तुम्हें टीच किया जो कि मेरे पास था, लेकिन तभी तुम ये बोलने की हिम्मत कर सकते हो। मिकेल बोलता है कि शांत हो जाओ विस्काउंट, मैं बस इतना कह रहा हूँ कि मुझ पर तुम पे विश्वास तो है, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ उस बारे में। मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि तुम अपने वरित को प्रूफ करो, ये ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। विस्काउंट बोलता है क्या तुम्हारा क्या मतलब है कि मैं प्रूफ करूँ? मिकेल बोलता है कि चलो एक शर्त लगाते हैं, तुम बिना अपने सर्कल के मेरे साथ फाइट करोगे, अगर मैं हार गया तो मैं सच में मैं तुम्हारा स्टूडेंट बन जाऊंगा और मैं तुम्हें अपना टीचर भी एक्सेप्ट कर लूंगा। मैं वारफ्लिस के नाम की कसम खाता हूँ। तो विस्काउंट को सोचता है और बोलता है कि अगर तुम वीट को जीत गए तो। मिकेल बोलता है कि ये सिंपल है, तुम मेरे स्टूडेंट बन जाओगे। विस्काउंट बोलता है कि एक एक्स स्टूडेंट, आई एक्सेप्टेड। फिर दिखाया जाता है विस्काउंट नोटरिस का रूम। विस्काउंट को देखते जो विंडो के पास रहता है और बोलता है कि ये कितना काइंड और फेयर है, बिना सर्कल का फाइट। उसे पता नहीं है कि हमारे बीच में कितना बड़ा गैप है और एक्सपीरियंस कितना इंपॉर्टेंट रखता है। भले उस बच्चे के अंदर बार्फलिस का ब्लड लाइन ही क्यों ना हो, लेकिन वो गैप को कभी कम नहीं कर पाएगा। वो तो अभी एक बच्चा है जो कि अभी पिंजड़े के अंदर कैद है, उसको पता ही नहीं है कि दुनिया कितनी बड़ी है। वो अपने ही इल्यूजन में है जो कि वो सोचता है कि वो मुझे हरा सकता है। फिर बताता है कि फैमिली हेड के पोजीशन को पाना यह इम्पॉसिबल है, लेकिन उस स्टेट तक पहुंचना जो कि फैमिली हेड के बराबर है, यही मेरा गोल है और उस गोल तक पहुंचने का अपॉर्चुनिटी मेरे पास है। ये अपॉर्चुनिटी है मैजिक फैमिली के हिस्ट्री में शामिल होना, वो भी वारफलिस के फैमिली में। मिकेल, वही मेरा गोल तक पहुँचने का एक रास्ता है, मैं उसका टीचर बन जाऊंगा और एक फैमिली का सेंटर बन जाऊंगा। हा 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 हा। इसी हंसी के साथ सीन कट होता है। अगले दिन का बटलर को देखते भागते हुए जाता है और बोलता है कि यंग मास्टर मिकेल, क्या ये सच है कि जो कि मैंने सुना है वो आप विस्काउंट के साथ लड़ने वाले हैं, फाइट करने वाले हैं? मिकेल बोलता है हाँ आई डिड इट. तो वो बोलता है क्या? मिकेल अपने मन में सोचता है तो वो आदमी आगे बढ़ चुका है, तो इसका यह मतलब है कि मैं अपने वर्ड से पीछे नहीं हट सकता।
वेल, और मेरा कोई इंटेंशन भी नहीं है पीछे हटने का। बटलर बोलता है कि नहीं नहीं, एक विस्काउंट के साथ एक फाइट। तभी मिकेल बोलता है कि ए बटलर घबराओ मत। तभी बटलर बोलते हैं क्या मैं ये भी नहीं कर सकता? अगर आप विस्काउंट के साथ एक फाइट में हार जाते हैं तो आपको उसका एक स्टूडेंट बनना होगा, उसको अपना टीचर बनाना, इसका मतलब उसको पावर देना।
उसको
तो मिकेल बोलता है कि हाँ। बटलर का मुंह फटा का फटा रह जाता है और बोलता है कि नॉट्रेस एक वीकेंड टाइप आदमी है, वो कोई एक ऐसा पर्सन नहीं है जिसे आप अपने उसे टीचर बना सके और उसको फॉलो कर सके। मिकेल बोलता है कि हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन वो उस लायक नहीं है और अपने मन में सोचता है कि मैं इसे कैसे बोल सकता हूँ कि उसने अपने घुटने डिमन गॉड के सामने टेक दिए थे। बटलर बोलता है कि आप जानते हुए भी ऐसा कर रहे हैं। तो मिकेल बोलता है कि अगर मैं इतना दूर तक नहीं जाऊँगा तो ये आगे जाके बहुत प्रॉब्लम दे सकता है। बटलर तुम जानते हो कि इसका क्या रीज़न है कि अति विस्काउंट नोट्रेस हमारे फैमिली में रह रहा है? बटलर बोलता है कि ऐसा इसलिए क्योंकि वो मार्क्यूस के करीब था यंग से ही। मिकेल बोलता है कि हाँ तुमने सही कहा, वो फादर का फ्रेंड है, जब से वो यंग थे तो फादर उसे कभी बाहर नहीं निकालेंगे पहले। बटलर भी बोलता है कि हाँ सो I guess. तो मिकेल बोलता है कि हाँ इसलिए तो मैं उसका केयर करना चाहता हूँ, वो भी अच्छे से। मैं इस शर्त के साथ कुछ ऐसा कर दूंगा जो कि वह कुछ भी नहीं कर पाएगा। यह विट है मैजिक एंडलेस। अगर हम मैजिक से कंपेयर करें लैंग्वेज से तो विट उस लैंग्वेज की गया है जो कि एक प्रॉमिस है। अगर कोई प्रॉमिस को तोड़ता है तो वो मैजिक खत्म हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि अगर मैं फाइट के अंदर जीत गया तो मैं एक हाई पोजीशन पर पहुँच जाऊंगा और मैं इसी की तलाश में हूँ। बटलर बोलता है कि ये एक अच्छा प्लान है, लेकिन क्या आपको लगता है कि विस्काउंट हार सकता है? क्या आप उसे डिफीट कर पाएंगे? मिकेल बोलता है कि I can defeat him, मैं उसको डिफीट कर दूंगा, ये मैं तुम्हें गारंटी देता हूँ। बटलर ये मेरा गारंटी है तुमसे कि मैं विस्काउंट को डिफीट कर दूंगा। बटलर बोलता है कि आप ऐसे कैसे सोच सकते हैं? तो मिकेल बोलता है कि मैंने एक कंडीशन रखा है, विस्काउंट उसी सर्कल का मैजिक का यूज़ करेगा जिस सर्कल तक मैं हूँ। ये बात सुन के बटलर भूतनियन खड़ा हो जाता है और मिकेल से बोलता है कि तो आप कह रहे हैं कि वो एक सेवन सर्कल का मैजिशियन है और वो फोर्थ सर्कल जितना मैजिक का यूज़ करेगा, क्या आप सच में सीरियस है? तो मिकेल बोलता है कि हाँ मैं सीरियस हूँ। फिर बटलर अपने कुछ निकालने लगता है और मिकेल बोलता है कि हे बटलर तुम क्या निकाल रहे हो? बटलर बोलता है कि आपका क्या मतलब है, ये मेरा रिजाइनिंग लेटर है कि मैं इस जगह को छोड़ के जा रहा हूँ। मिकेल फायर मैजिक का यूज़ करते हुए उसको रिजाइनिंग लेटर को जला देता है और बोलता है कि बटलर क्या तुमको मुझ पर ट्रस्ट नहीं है? बटलर बोलता है कि नहीं नहीं, आप हाल ही में एक फोर्थ सर्कल का मैच बने हैं और वो विस्काउंट जो कि एक सेवन सर्कल का मैच है उसके अगेंस्ट फाइट करना है। तो मिकेल बोलता है कि ओ तो तुम्हें अच्छे से याद है कि वो एक सेवन सर्कल का मैजिशियन है। बटलर अपने सर को पीछे की ओर कर लेता है और बोलता है कि नहीं। तो मिकेल बोलता है कि चिंता मत करो, अगर जीतने का कोई रास्ता नहीं रहता मेरे पास तो मैं उसको फाइट के लिए क्यों बोलता। बटलर बोलता है कि मुझे नहीं पता कि आपको कहाँ से चांस दिख रहा है कि आप जीत सकते हैं। तो मिकेल बोलता है अगर सिंपल वर्ड में बोलूँ तो वो विस्काउंट का सर्कल एक वाइल्ड और फोर्सफुली जैसा है। मिकेल बटलर को देखने लगता है, बटलर मिकेल को देखने लगता है। फिर से बटलर अपना पॉकेट में से रिजाइन लेटर निकालने लगता है। तो मिकेल बोलता है कि अरे बटलर तुम्हें उससे निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं उसे एक्सेप्ट नहीं करने वाला। मिकेल बोलता है कि तुम नॉर्मल लो सर्कल से मैजिक सीखते हो। तो वो बटलर बोलता है कि हाँ ये ऑब्वियसली है। मिकेल बोलता है लेकिन विस्काउंट ने इसे स्किप कर दिया, वो ऐसा ही सोचता है लेकिन उससे रियलिटी बहुत अलग है।
फोर्सफुली
अपने सर्कल को बनाना उसके लिए एक बड़ा प्राइस पे करना पड़ता है, लेकिन विस्काउंट नॉरेंस का उसका पावर एकदम सेवन सर्कल के बराबर नहीं है। भले ही ये सिर्फ दिखावा के लिए हो सकता है कि वो एक सेवन सर्कल का मैजिशियन है, अगर वो रियल का फाइट करता है तो वह कभी नहीं जीतने वाला है, भले ही वो एक सेवन सर्कल का मैजिशियन ही क्यों ना हो, लेकिन उसने अपने पावर को सर्कल को फोर्सफुली जो बनाया है वो तो एक फाइव सर्कल का मैजिशियन से भी हार जाएगा और वह कभी नहीं जीत सकता। सीन कट होता है।
मिकेल के फादर को देखते हैं, वो बोलते हैं कि क्या? तो मिकेल बताता है कि जैसा कि आपने सुना ही होगा कि मैं विस्काउंट के साथ फाइट करने वाला हूँ, मैं यहाँ पर आया हूँ आपको बताने के लिए कि आप मेरे फाइट को देखें।
उसके फादर शांत रहते हैं, फिर बोलते हैं कि अभी तक एक दिन भी ठीक से नहीं हुआ कि तुमने कहा था कि मैं लिंडन फैमिली को केयर करूँगा। तो मिकेल बोलता है कि हाँ मुझे पता है। तभी उसके फादर टेबल पे हाथ पटकते हैं और बोलते हैं कि लेकिन मेरे बेटे तुम ये कैसी बुलशिट बातें कर रहे हो, क्या ये सेंस बनाता भी है? लगता है कि मुझे तुम्हारे पैर तोड़ने पड़ेंगे।
मिकेल बोलते हैं कि लेकिन फादर मैं मजाक नहीं कर रहा। तो उसके फादर बोलते हैं क्या मेरा मैजिक टीचिंग तुमको ये अच्छा नहीं लग रहा जो तुम ये करना चाहते हो?
मिकेल अपने मन में सोचता है कि फादर जरूर ये सोच रहे होंगे कि मैं विस्काउंट का एक स्टूडेंट बनना चाहता हूँ। मिकेल बोलता है कि फादर मैं बस इतना कह रहा हूँ कि मेरा कोई इरादा नहीं है हारने का। उसके फादर बोलते हैं क्या? मिकेल बोलता है कि मैं शर्त जीतूंगा और मैं विस्काउंट को अपना स्टूडेंट बनाऊंगा। तभी मिकेल हैरान होते हुए बोलता है कि फादर आप ये क्या कर रहे हैं? उसके फादर के हाथों में एक बैट था और फादर बोलते हैं कि ये मेरा बैट चाहता है कि मैं एक पागल कुत्ते को पीटूँ। मिकेल बोलता है कि फादर लेकिन मैं कॉन्फिडेंट हूँ। तो उसके फादर बोलता है कि अब बुलशिट बातें करना बंद कर। मिकेल बोलता है कि विस्काउंट नोट्रिस को हमारे फैमिली के अंदर एक वेसल के रूप में रह रहा है, तो फिर मैं अगला फैमिली के सक्सेसर होने के रूप में क्या मैं एक वेसल के गले में पट्टा नहीं लगा सकता? उसके फादर बोलते हैं कि एक पट्टा, एक आदमी जो कि हाल ही में एक फोर सर्कल मैच बना है वो इतना कॉन्फिडेंट है। मिकेल बोलता है कि if I don't work have a state it, अगर मैं ऐसा नहीं करता तो मैं इतना कॉन्फिडेंट नहीं होता। उसके फादर बोलते हैं अगर तुम हार गए तो? तो मिकेल बोलता है कि then I will come to viscount the student, तो मैं विस्काउंट का स्टूडेंट बन जाऊंगा। उसके फादर बोलते हैं कि ये तुम्हारा प्रॉब्लम है और अपने बेट को टेबल के ऊपर पटकता है और बोलता है तो मुझे तुम्हारे साथ क्या करना चाहिए, और गुस्से में बोलता है कि तुम्हें पता ही होगा कि मुझे तुमसे क्या चाहिए। मिकेल घबरा जाता है और बोलता है क्या मुझे याद है, और अपने मन में सोचता है कि जब भी ऐसी सिचुएशन आती है तो मेरे फादर बस एक ही चीज़ के पीछे पड़े रहते हैं और वो है मेरा पैर। मिकेल बोलता है कि ठीक है फादर मैं फैमिली के लिए अपने पैरों को खुशी खुशी दे दूंगा। तो उसके फादर बोलते हैं कि ये तुम्हारा प्रॉमिस है। मिकेल वहाँ से जाते हुए बोलता है कि अकॉर्डिंग टू प्लान, जैसा कि मेरा प्लान था फाइट सेट हो गई है और जबकि मेरे फादर से मुझे परमिशन मिल गई है तो बस मुझे विस्काउंट को कुचलना बाकी है। विस्काउंट नोट्रिस जरूर यही सोच रहा होगा कि यह मैं ही जीतूंगा, क्योंकि वो बहुत कॉन्फिडेंट होगा और वो ये सोच रहा होगा कि मुझे कैसे सबमिट करवाया जाए और फैमिली के अंदर मेरा कैसे यूज करे। यह बिल्कुल फनी नहीं है, मेरे पास्ट लाइफ में तुम पहले भी एक अच्छे मैजिशियन नहीं थे और तुम अब भी नहीं हो। मैं तुम पे इतना मजबूर कर दूंगा कि तुम मेरे सामने झुक जाओ। इसी के साथ ये वीडियो यहीं ख़त्म हुई, तो नेक्स्ट वीडियो कल आ जाएगी और मैं रेगुलर बीस बीस मिनट की वीडियो डालूंगा। और मुझे नहीं पता कि ये सीरीज़ किसने एक्सप्लेन की है और मैं जानना भी नहीं चाहता हूँ, लेकिन मैं उसे जल्दी टेक डाउन कर लूँगा। अगर किसी ने ये सीरीज़ को पहले ही देख लिया तो मैं बस उनसे एक ही बात बोलूँगा, तुम लोग जाके दूसरे चैनल के ऊपर विजिट करो, जाके दूसरे मांगा कॉमिक्स देखो, क्योंकि मेरे इस चैनल के ऊपर रेगुलर बीस दिन तक यही चलते रहेगा, वो भी बीस बीस मिनट की वीडियो। रीच बहुत डाउन है, इसलिए मैं रेगुलर वीडियो डालने की कोशिश करूँगा, तो बस सपोर्ट करते रहना। तो तब तक के लिए मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तो सायोनारा।